दोस्तों नमस्कार, मैं हूं केपी और आप देख रहे हैं YouTube channel blogger KP Singh. Blogger KP Singh में आपका स्वागत है। और आज मैं हूं चांदमारी भट्ट बालाजी के, जो कि अपने आप में बहुत अच्छे हनुमान जी है और फेमस हनुमान जी है। और यहाँ पर काफ़ी सालों से ये हनुमान जी की स्थान है, जो कि आप रणथंभौर रोड से जब आप आते हैं गैस प्लांट की ओर, तो गैस प्लांट के जस्ट पीछे पड़ते हैं चांदमारी बालाजी, जो बरसों से यहाँ पर मूर्ति स्थापित है। बहुत ही अच्छी मूर्ति है और यहाँ पर लोगों की श्रद्धा भी है। तो मैं आपको अभी उनके दर्शन कराऊंगा, बताऊंगा कि वो मूर्त कितने साल पुरानी है। कुछ भक्त हैं उनसे बात करेंगे हम लोग। और मैं कुछ चीज़ें मेरे ही भी जुड़ी हुई है उसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा, वो स्थान बताऊंगा जहां पर मैं यहाँ पर आ, आके अपने दोस्त के साथ में घंटों बिताता था और अपनी यादें ताज़ा करता था। तो मैं अभी आपको लेके चलता हूँ उस बड़ के नीचे, जहाँ पर एक कभी किसी ज़माने में कुर्सियाँ लगी होती थी और उस कुर्सी पर आकर हम लोग बैठते थे और बातें करते थे घंटों। तो मेरी अपने आप से एक यादें जुड़ी हुई हैं यहाँ पर। और मेरे साथ में खान साहब आए, हम मैं आपको खान साहब से मिलवाऊँगा कि खान साहब पहली बार आए। खान साहब डरते डरते आ रहे थे कि यार कहाँ ले चल रहे हो जंगल में, जंगल में पड़ता है ये और बहुत ही सुंदर स्थान है। विशेषकर जब बारिश होती है जब तो इतना अच्छा हो जाता। आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए आप मेरे पीछे देख पाएंगे, ये बड़ का स्थान है। और ये कहते हैं कि ये जो बड़ का पेड़ है ये कितने वर्षों पुराना होगा कोई इसको अभी तक बता नहीं पाया। और यहाँ पर मेरे दोस्त के साथ मैं आया करता था और घंटों बैठा करता था, क्योंकि वो जो मेरा दोस्त था वो अपनी जो दिल की बात थी वो यहीं आके बैठ के हम लोग किया करते थे, दुख दर्द बांटा करते थे और कहते थे कि यहाँ पर एक अजीब शांति मिलती है क्योंकि पूरा जंगल है और दृश्य भी बहुत प्यारा है। ये मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं खान साहब आ रहे हैं और खान साहब से भी मैं आपको परिचय कराऊंगा कि जो ये खान साहब पहली बार आए हैं या पहले भी आ चुके हैं। और खान साहब काफ़ी डरते हुए आ रहे थे जब हम लोग यहाँ आ रहे थे। तो खान साहब से हम बात करते हैं। खान साहब, आपको ये स्थान कैसा लगा?
स्थान अच्छा है, पहली बार आया हूँ। डर इस बात का था कि एक तो जंगल का इलाका है, दूसरी बात है जो जंगली जानवर पानी की तलाश में कहीं भी आ सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं।
नहीं वो तो ठीक है, मगर आपने पहले कभी ये स्थान देखा है?
पहले कभी नहीं देखा।
यहाँ पर यूँ कहते हैं कि चांदमारी का स्थान हुआ करता था। यहाँ पर पुलिस वाले जो एनसीसी वाले हैं वो यहाँ पर आके फायरिंग किया करते थे। तो
हाँ, फायरिंग रेंज का नाम सुना है, फायरिंग होती है यहाँ पे, जब भी ड्रिल होता है फायरिंग होती है।
और यहाँ पर जो एनसीसी कैडेट है उनको सिखाया जाता है। पुलिस के जवान है जो नए नए रंगरूट होते हैं उनको भी फायरिंग सिखाया जाता है। बार देखा है।
हाँ तो है ना, तो आपके क्या जानकारी मिल गई कि यहाँ पर?
हाँ, जानकारी मिल गया ना। मैं दो मिनट आपसे चाहता हूँ, एक्सक्यूज मी।
अच्छा, तो बिल्कुल बिल्कुल। तो हम बात करेंगे उस स्थान की जहाँ पर क्या नाम है, मेरी यादें जुड़ी हुई हैं। तो मैं आपको लेकर चलता हूँ। आप देख पा रहे हैं ये मेरे पीछे ये स्थान, यहाँ पर किसी ज़माने में यहाँ कुर्सियाँ लगी रहती थी, पट्टी लगी हुई थी, छोटी छोटी पट्टियाँ, और यहाँ पर बैठ के मैं अपनी यादें और दोस्त के साथ अभी भी लग रही है। देखो आपको दिख पा रही होगी, ये देखिए, ये ये जो पीछे आप देख रहे हो, यहाँ पर बैठ के मैं काफ़ी घंटों यहाँ पर गुजारता था। मगर अब वो जो मेरा दोस्त है वो नहीं रहा, नहीं रहा क्या मेरी ज़िंदगी में नहीं रहा, मेरी ज़िंदगी से मतलब हम लोगों की दोस्ती ख़त्म हो चुकी है। और दोस्ती भी इस हद से ख़त्म होगी कि शायद हम कभी मिल पाएँ, क्योंकि कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो दिल से जब अलग हो जाते हैं तो मिलना बहुत मुश्किल होता है। मनभेद और मतभेद दोनों में फ़र्क होता है, तो मतभेद हो जाए तो चलता है, मगर मनभेद हो जाए तो बहुत मुश्किल है। और जो भी उस स्थिति में आके जिसकी बहुत ही ज़्यादा कड़वी स्थिति जी स्थिति आ जाए, तो लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन में सोचा कहाँ पर जाएं, तो यहीं आ गए हम घूमने। और पीछे आप देखेंगे ये हनुमान जी का स्थान है, मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे ये ये एक छोटा सा स्थान दिख रहा है आपको, ये ये चद्दर है। ये स्थान बहुत अच्छा स्थान है। मैं भी आपको हनुमान जी के दर्शन भी कराऊंगा। यहाँ पे कई श्रद्धालु लोग आते हैं। लॉकडाउन चल रहा है, आज तारीख का तो मुझे मालूम नहीं है कितनी तारीख होगी होगी आज, कितनी होगी होगी साहब?
तारीख होगी सर तेईस अप्रैल।
ते, तेईस है ना, तेईस अप्रैल, तेईस अप्रैल है। और यहाँ पर अभी कुछ लोग हैं जिनके श्रद्धा है हनुमान जी का, वो लोग हैं, तो मैं उनसे भी आपकी बात कराता हूँ कि वो कितने सालों से आ रहे हैं यहाँ पर। मैं बात कराता हूँ, मैं देखो इनसे मिलाता हूँ अपने ये। हाँ जी, आपका नाम?
सर तुलसीराम शर्मा।
तुलसीराम शर्मा जी, आप कितने सालों से आ रहे हैं यहाँ?
सर मैं पिछले तीन साल से आ रहा हूँ।
ये कौन सा स्थान है?
ये है सर चांदमारी के बालाजी भी बोलते हैं इसको, फायरिंग बट भी बोलते हैं सर, जंगल के बालाजी भी बोल देते हैं,
अच्छा, देखो इन्होंने कहा कि इसको कई नाम है इसके, तो ये स्थान आपको अच्छा क्यों लगता है?
का ये नाम है। अच्छा सर, शांत माहौल है बिल्कुल, भगवान के भजन पूजा पाठ जो भी है शांति से हो जाती है।
ये स्थान एक तो सबसे मेन हम यूँ कहेंगे कि शांत भरा स्थान है, यहाँ
शांत, बिल्कुल शांत माहौल, शांत वातावरण,
जंगल का जंगल का माहौल है पूरी तरह से।
जंगल का।
और यहाँ पर कभी-कभी टाइगर भी आ जाते हैं,
बिल्कुल टाइगर आ जाता है, भालू आ जाता है, भालू तो हर दूसरे तीसरे दिन आता है।
भालू हर दूसरे तीसरे दिन आ जाता है।
हम यहाँ पास में पानी की टंकी है, इसमें इसको भर के जाते हैं तो वो पानी पीने के लिए जानवर सभी आते हैं।
देखो कितनी अच्छी बात बताई है कि यहाँ पर
हम चार कैंडिडेट है जो पांच पांच बाल्टी मिल के डालते हैं, उसको भर के जाते हैं, सवेरे तक वो जानवरों से खाली हो जाती
इसे बोलते हैं श्रद्धा की जो जंगली जानवर है वो आते हैं और पानी ये लोग भर के जाते हैं और वो पी लेते हैं। तो ये भी एक धर्म का काम है, पुण्य का काम है।
है। बिल्कुल वो टंकी रही, हेडपम्प से भरते हैं चला के।
यूँ कहते हैं कि मूर्ति पूजा ही सबसे बड़ा धर्म नहीं है। अगर हमारा मानव धर्म है तो वो कहीं ना कहीं जो निर्जीव, जो बोल नहीं सकते अपने जुबान से, उनके लिए भी कुछ करना है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है।
वो इस वजह से भर के जाते हैं। हमने एक दो बार देखा, हम पूजा का वूजा करते हैं, जब जानवर आते हैं और हिरण वगैरह, फिर उनको मिलता नहीं है कुछ भी तो वो चले जाते हैं।
देखो,
फिर हमने भरना चालू किया तो वो कंटिन्यू पानी पीने के लिए आते हैं।
बहुत अच्छी बात है कि आप इस तरह का धर्म का कार्य करते हैं, पुण्य का कार्य है एक तरह से। तो बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर तुलसीराम जी। तो मैं आपको जो बता कहना चाह रहा था कि हनुमान जी का स्थान है, तो मैं आपको हनुमान जी के स्थान पर लेकर चलता हूँ। ये बड़ का स्थान है, देखिए आप बड़ का, ये काफ़ी साल पुराना है बड़, और बहुत सुहाना लगता है, विशेषकर बारिश में तो बहुत ही अच्छा लगता है। या और ये जो कह रहे हैं तुलसीराम जी के पीछे का जो स्थान है,
सामने से झरना गिरता है बिल्कुल वो जो दिख रहा है वहाँ से झरना गिरता है बढ़िया।
वो जो पहाड़ी है, पहाड़ी पे से झरना गिरता है बारिश के अंदर, बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पर। तो आप लोग अगर SAWAI MADHOPUR के हैं, क्योंकि मैं तो लोकल SAWAI MADHOPUR का हूँ, अगर आप लोग भी SAWAI MADHOPUR के हैं तो आप यहाँ आ सकते हैं और यहाँ पिकनिक मना सकते हैं। आप चाहें तो मैं आपको रास्ता बता सकता हूँ कि जब आप चलते हैं हमीर सर्किल से, हमीर सर्किल से जब आप चलेंगे तो रणथंभौर रोड, रोड होते हुए आएंगे तो आप रिक्को में घुसेंगे। जब रिक्को में घुसेंगे तो रिक्को में से घुसते हुए जब सीधे आते हैं आप, और यूँ कहते हैं कि जो यहाँ पर गैस प्लांट है उसके जस्ट पीछे ही पड़ता है ये स्थान। तो अब मैं आपको लेकर चलता हूँ, जो हनुमान जी की मूर्ति है वो दिखाता हूँ कि हनुमान जी की मूर्ति कितने सालों पुरानी है। और यहाँ पर कहते हैं कि कभी क्रेशर की फैक्ट्री चला करती थी, यहाँ पर पत्थर कटे कर, कटता था कभी किसी ज़माने में। तो आपको मैं मूर्ति दिखाता हूँ और सामने का पोज भी आपको दिखाता हूँ। देखिए आप, ये जो आप सामने देख पा रहे हैं ये हनुमान जी का स्थान है और कुछ चीज़ें यहाँ लिखी हुई है, बोर्ड लगा हुआ है एक, और इसको काफ़ी नाम, दो तीन नाम है इसके। लॉकडाउन चल रहा है फिर भी भगवान में जिसकी आस्था है वो तो आते ही हैं। और मैं आपको हनुमान जी के दर्शन कराता हूँ। हो सकता है कि अंधेरा होने के कारण आपको पूरी तरह से मूर्ति नहीं दिख पाए, लाइट जलाने के लिए कह रहे हैं भक्तजन। तो आप देखिए स्थान, ये देखिए आपको बिल्कुल साफ दिख पा रहा होगा, ये हनुमान जी की मूर्त है। और बहुत मुझे जहाँ तक याद है कि मेरे घर वाले भी बात किया करते थे कभी हनुमान जी की, तो यहाँ पर इस स्थान की बात किया करते थे। समथिंग मेरी चालीस साल की उम्र तो मेरी हो गई है, तो सोचो ये कब का स्थान होगा। बहुत अच्छी मूर्त है और ये हनुमान जी संकट मोचन भी हैं, हर व्यक्ति के दर्द और दुख हरते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा स्थान है। यहाँ पर शंकर भगवान भी विराजमान है, देखो पूरी फैमिली विराजमान है इनकी। ये देखिए आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा दृश्य है ये। और विशेषकर जो जंगल में है वो तो और ही अद्भुत है। जंगल का नज़ारा भी अपने आप में एक शांतिपूर्ण होता है, अच्छी चीज़ है। और मैं आप अभी थोड़ी देर में आपको एक बड़ के नीचे भी एक स्थान दिखाऊंगा, आप देख पा रहे होंगे, मैं आपको यहीं से दिखाता हूँ,
ये सतहत्तर का कुआं है।
एक मिनट में आता हूँ। देखिए सामने ये बड़े और बड़े के यहाँ ये स्थान है, देखो कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है ये स्थान। तो बड़ अपने आप में बहुत चीज़ें कहता है, यूँ कहते हैं कि जो जहाँ पर बड़ होता है वहाँ बहुत ही सुख शांति होती है अपने आप में। तो अभी हमको कुछ बता रहे थे भगजन कि सन सत्तर का कुआं है, तो वो देखते हैं, हम चलते हैं वहाँ पर। एक छोटी सी एक बगीची है जो बहुत अच्छी बनी हुई है इसके पास में ही। देखिए आप, देखो सेवा भाव इसे बोलते हैं। देखो लॉकडाउन में अगर फिर भी पेड़ों को, गर्मी का मौसम चल रहा है, फिर भी देखो ये वहाँ से अपना समय निकाल कर यहाँ आते हैं। और ये पक्षियों के लिए देखो पानी भरा जा रहा है, ये देखिए,
ये है इधर है।
ये देखिए, ये देख पा रहे हैं आप, ये सन सत्तर का कुआं बताया जा रहा है।
ये है सर सितंबर,
देखिए ये बता रहे हैं,
पुलिस अधीक्षक शांतनु कुमार।
बताया जा रहा है पुलिस अधीक्षक थे शांतनु कुमार जी, उनके।
ये फायरिंग बट में आता है ना, जब उन्होंने उस टाइम के निर्माण किया था।
अच्छा अच्छा, जब ये फायरिंग बट में आता है, ये कहते हैं ये फायरिंग बट में आता है, तो यहाँ पर इस पुल पे, इस जो ये कुआं है, इस पर उनके द्वारा ही शिलान्यास किया गया था। देखो मैं आपको कुआं भी दिखाता हूँ, ये देखिए ये कुआं है, ये कितने वर्षों पुराना कुआं है और बहुत गहरा है, गहराई बहुत है इस कुएं की।
अभी पानी नहीं है।
पानी तो नहीं है, सब जगह सूख चुके हैं कुएं तो, मगर बहुत अच्छी बात है कि ये हम इस कुएं को देख पा रहे हैं और हमारी ऑडियंस को दिखा पाएंगे। बहुत अच्छी बात है कि ऑडियंस देख पाएगी इसको। देखिए शॉट, मैं आपको सीन दिखाता हूँ, कितने प्यारा सीन है। ये पीछे आप देख पा रहे हैं, ये देखिए ये हनुमान जी का स्थान है और ये बगीची है जो आप देख पा रहे हो, ये पूरी बगीची है।
थोड़ा इनका परिचय लो मनीष जी का, पंडित जी का परिचय थोड़ा सा थोड़ा दो मैं।
बिल्कुल लेंगे पुनीत जी का परिचय। आपका नाम क्या है सर?
मनीष शर्मा।
मनीष शर्मा जी। ये कौन सी जगह है?
ये फायर बट बोलते हैं इसे, चांदमारी के बालाजी।
चांदमारी के बालाजी बोलते हैं फायर बट। तो ये आप कितने सालों से आ रहे हो?
मेरे को तीन साढ़े तीन वर्ष हो गए।
तो यहाँ पर आके आपको क्या महसूस होता है?
यहाँ आकर शांति मिलती है, अच्छा लगता है, शुद्ध वातावरण है।
बात की इन्होंने, बहुत अच्छी बात कही मनीष जी ने कि यहाँ शांति मिलती है, क्योंकि शांति तो हम यूँ कहते हैं कि शांति तो हमें घर पे भी मिलती है, मगर उसके साथ साथ जब हम जंगल में आते हैं और इस तरह के दृश्य देखते हैं या यहाँ पर आके कुछ महसूस करते हैं, जो आत्मा को शांति मिलती है वो ऐसी जगह मिलती है, क्योंकि सिटियों में हम लोग यूँ कहते हैं घर अच्छे होते हैं मगर शांति नहीं मिलती है। तो मैं आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगा मनीष जी कि आप इस स्थान की जानकारी आपको कैसे मिली?
सर हमारे शहर में और यहाँ एक दिन हम ऐसे भ्रमण करने आए, हमें बालाजी का स्थान दिखा। देखने के उपरांत सामने मंदिर देखा, मंदिर देखने के बाद तो फिर बालाजी और शाम को हमने यहाँ पर देखा तो दीपक बत्ती वगैरह कुछ ऐसा नहीं होता था।
यहाँ शाम की पूजा नहीं होती।
हमें लगा तो हमने चालू कर दिया, शाम को दीपक बत्ती लगाते हैं, सेवा पूजा करते हैं बालाजी की। उसके बाद हम अपने घर की ओर चले जाते हैं।
बहुत अच्छी बात है कि श्रद्धा का भाव है और ये लोग जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, क्योंकि मूर्ति पूजा अपने आप में एक धर्म माना जाता है। और ये जो दृश्य देख पा रहे हैं आप मेरे पीछे, बहुत ही अच्छे दृश्य हैं।
ये वो पानी की टंकी है जिसमें वो टाइगर वगैरह जो।
मेरा नाम मोनू शर्मा है और मैं लगभग दो तीन साल से हम आते हैं लोग शाम को सेवा पूजा करने के लिए।
हालांकि हमारे मित्र तो नहीं है, हमारे पिताजी मित्र जानकार मित्र हैं।
अच्छा स्थान है, शांति की जगह है, प्रकृति का पूरा आनंद है।
चलो, बहुत अच्छी जानकारी दी मोनू शर्मा जी ने, और जो स्थान है वो बहुत अच्छा स्थान है, देख पा रहे होंगे आप स्थान को। लगता है लुकिंग में भी है इसका जो शांति, वास्तव में अपने आप में शांति मिल जाती है। और अभी हम आपको जो दृश्य है वो दिखाते हैं कि <clears throat> ये कह रहे हैं ये लोग कि एक टंकी है यहाँ पर, वो टंकी को ये लोग भरते हैं और जब ये टंकी भरते हैं, भर के जाते हैं तो शाम को उनको खाली मिलती है, क्योंकि यहाँ के जो जानवर है वो आके पी जाते हैं, भालू पी जाता है या जो भी है यहाँ पर टाइगर है या हिरन है, जो भी जंगली जीव है वो पी के जाते हैं। ये देखिए ये टंकी है और ये हेडपम्प लग रहा है यहाँ पर, देख पा रहे हैं इस टंकी में ये लोग भर के जाते हैं पानी। और मैं तो कह रहा हूँ जितना भी धर्म किया जाए अगर जो जानवर है उनके लिए वो बहुत ही अच्छा है। बाकी तो ये कहते हैं कि नर सेवा नारायण सेवा वाली बातें हैं। तो ये देखो सब लोग यहाँ पर शाम का टाइम हो रहा है, अभी कितना बज रहा होगा, क्या टाइम हो रहा होगा? पौने सात हो रहे हैं। और देखो फिर भी यहाँ पर जो जंगल के अंदर है यहाँ पे ये लोग हैं पूजा पाठ कर रहे हैं, यहाँ पर अभी पूजा भी करेंगे, ये आरती करेंगे यहाँ पर। और सवा सात बजे ये लोग निकल जाते हैं। ये कहते हैं कि कोरोना चल रहा है, उसकी गाइडलाइन का भी ये पूरी तरह से पालन कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर आके ये जंगल में आके ये सेवा कर रहे हैं, नहीं तो अपनी जान को बचाने के लिए तो लोग घर से ही नहीं निकल पा रहे और कोरोना कोरोना गाइडलाइन का भी ये ध्यान रख रहे हैं। देखिए आप पीछे का दृश्य बहुत अच्छा लग रहा है। दोस्तों मैं आप सब लोगों से एक निवेदन करूंगा, विनती करूंगा कि आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि ये कहते हैं कि चैनल को जब तक आप सब लोग नहीं देखोगे, भरपूर प्यार नहीं दोगे तो चैनल आगे नहीं बढ़ेगा, तो इसको विशेषकर ध्यान दें।
तो अभी मैं अपने मित्र KP Singh जी के साथ आप लोगों के लिए वो चीज़ें, उन चीज़ों को शूट करके लाए हैं जो कभी आप सोच भी नहीं सकते। हम लोग ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पर वन्य प्राणियों का खतरा होता है, जहाँ पर व्हीकल से जाएँ तो शायद हो सकता है व्हीकल भी ख़राब हो जाए, लेकिन फिर भी हम ऐसे दुर्गम स्थानों पर जाते हैं जहाँ पर लोग कम ही पहुँच पाते हैं। हम वो ब्लॉग शूट करके लाए हैं और जिस स्थान पर गए थे हम, वो एक फायरिंग रेंज का स्थान भी कहलाता है और उसे चांदमारी के बालाजी भी कहते हैं। और आप जो मेरे पीछे देख पा रहे हैं, ये किसी, ये गैस प्लांट की ज़मीन है और गैस प्लांट का फाटक है। ये किसी ज़माने में चालू था लेकिन वर्तमान में बंद है। कृपया करके आप हमारे मित्र KP Singh का जो ब्लॉग है, ब्लॉग को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन दबाना न भूलें। तो जैसा कि आपने अभी सुना होगा ब्लॉग पे, हम लोग SAWAIMADHOPUR के स्थानीय निवासी हैं और आप SAWAIMADHOPUR की जो भी चीज़ें देखना चाहते हैं ब्लॉग पर, उनके बारे में आप हमें कमेंट करके बताएं कि आप किन किन चीज़ों को देखना चाहते हैं हमारे ब्लॉग पर। उनके लिए कृपया अपने सुझाव कमेंट हमारे ब्लॉग पर ज़रूर भेजें।